हेलो इस्टुरेंट्स मैं हूँ जूबर सेफी एन आई वलकम यू तो मैं यूट्यूब चैनल ओरिटर इंस्टीटुट ओफ इंग्लिश आज इस वीडियो में मैं एक पर्टिकुलर सीन को डिसकस करूँगा सीन है हम्रट का विल्यम शक्सपियर का एक प्ले है एक सीन है जहां पर ओफिल्या कुछ फ्लार्स लेकर जाती है एलसिनोर कासल के अंदर हमें लगता है कि वो रैंडमली किसी को भी कोई भी फूल दे रही है लेकिन ऐसा नहीं है उसके हर एक फूल को देने के पीछे एक रीजन है वो कुछ फूल नहीं भी देती है मना कर देती है कि ये मैं किसी को नहीं दूँगी उसके पीछे भी रीजन है कि उसने वो फ्लार किसी को क्यों नहीं दिया तो उसने कौन-कौन से फ्लार किस को दिये कौन-कौन से फ्लार उसने नहीं दिये और क्यों नहीं दिये उसके पीछे क्या symbolic use था William Shakespeare ने किस तरह से इस scene का इस्तमाल symbolism के लिए किया आज इस वीडियो में उसी scene को discuss करेंगे बहुत सारे questions आते हैं इस particular scene से तो वो सारी के सारे आज जो doubts है वो इस वीडियो में clear कर लेंगे चैनल को subscribe करने अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है अगर आप इसी topic पर एक अच्छा सा blog पढ़ना चाहते हैं तो comment box में आपको एक link मिलेगा blog का आप इस वीडियो में जो कुछ चीज़े छूट गई है वो आपको इस blog में मिल जाएंगे या description box में भी गोई देंगे आप महार से भी पर सकते हैं पहला flower है Roo Ophelia gives Roo to Queen Gertrude and keeps some of herself too Ophelia Roo का फूल जो है वो Queen Gertrude को देती है और कुछ अपनी लिए भी रखती है Roo has been the symbol of bitterness, betrayal and adultery Roo जो है वो symbol रहा है bitterness कड़वा हट खा betrayal धोके का और adultery का adultery कहते हैं जब आपका husband है और आपके husband के होते हुए आप किसी और मर्द के साथ sexual relationship में जाए वो adultery कहलाती है और vice versa तो यही इसी वजह से वो Queen Gertrude को देती है People used to connect Roo with abortions to in those days उन दिनों में Roo का जो connection था लोग abortion से भी जोड़ा करते थे कि इसको खाने से इसको लेने से abortion हो जाता है बाकी Queen Gertrude को वो इसलिए देती है Ophelia क्योंकि वो adultery में शामिल थी उसने अपने पती को धोगा दिया था और उसका उसके बेटी के साथ जो relation था वो bitterness से भरा हुआ था कड़वाहट से भरा हुआ था next flowers हैं fennel और columbine Ophelia gives fennel and columbine to King Claudius Ophelia fennel और columbine राजा Claudius को देती है by giving fennel and columbine to Claudius she gives a very strong message because fennel is the symbol of flattery and columbine is the symbol of deceived lovers यह fennel और columbine के फूल Claudius को देकर Ophelia एक बहुती strong message देती है क्योंकि फैनल जो है वो सिंबल है फ्लैट्री का चापलूसी का और कॉलिम्बाइन सिंबल है डिसीवड लवर्स यानिके धोके बाज प्रेमियों का और अगर आप धोके बाज लवर हैं इसका मतलब आपने अडल्ट्री करी अपनी बीबी के साथ या अपनी प्रेमिका के साथ या आप फैथफुल नहीं है और क्लॉडियस वाथ फैथलेस था उसने धोका दिया अपने भाई को तो इसी वजह से ओफिलिया ने फैनल और कॉलिम्बाइन किसको दिया राजा क्लॉड उसको दिया नेक्स्ट फ्लार्स जो दिये गए वो दिये गए रोजमेरी और पैंसी जो है अपने भाई लियर्टस को दिये शी हर सेल्फ इस्टेट सेट ओफिलिया खुद कहती है इन फूलों के बारे में कि इस तो फ्लार्स आर फॉर्ट्स प्रेयर्स और रिमेंबरंस कि यह फूल जो है यह थौट्स प्रेयर्स और रिमेंबरंस के है याद करने के लिए है वो अपने भाई को फूल देते कि मुझे याद रखना ठीक है अब हम जानेंगे ऐसे फूलों के बारे में जो ओफिलिया किसी को नहीं देती है ऐसे दो फूल है पहला है वालेट्स ओफि थामरे तामरें जो इसे लिए वो वालेट्स किसी को नहीं देती ये इंटरस्टिंग है क्योंकि जो वालेट्स है वो उनका संबंध माना जाता है कि ये प्रतीक है फित्फुलनेस इमांदारी के फिडलिटी यानि के वफाई के विमस्ट एगरी ओफिलियास फादर पॉलोन थे King Claudius के प्रती तो इसलिए उसने वो जो violets हैं वो किस से relate किये अपने पापा Polonius से और उसने ये किसी को नहीं दिये दूसरा फूल जो किसी को नहीं दिया गया वो था Daisy Ophelia picks up daisies and does not give them to anyone. Ophelia daisies को pick up तो करती है लेकिन उन्हें वो किसी को नहीं देती. That's so harsh and truth. ये बहुत ही harsh है और ये सच्चाई भी है क्यों? Because daisies are the symbol of innocence and gentleness क्योंकि daisies symbol माने जाते हैं innocence, मासूमियत के, gentleness सजनता के. Ophelia thinks that there is no one in the court of Denmark who might be considered innocent and gentle. Ophelia को लगता है कि Denmark के दरबार में ऐसा कोई इनसान नहीं बचा जिसे वो मासूम या सजन कह सके. So, I hope आपको समझ में आगे आए ये सी. ठीक कौन सा पूल किसे दिया गया, कौन सा किसी को नहीं दिया गया. और हमें लग रहा था कि ये तो ऐसी चल दा है कि नहीं जब Ophelia इन polarized को दे रही थी तो वो बहुत strong message दे रही थी. वो accuse कर रही थी कि दूसरे करदारों को कि तुम्हारे अंदर ये flaw है और अंदर ये flaw है. चल्दी ही next video में मिलते हैं अगर आपको UPTGT के लिए Grammar का बंच पढ़ना है तो आप contact कर सकते हैं पूटवीटी जीटी के लिट्टेटर का रिकॉर्डिट बच पड़ान है उसके लिए भी कॉन्तेक्ट कर सकते हैं और पेड नोट्स चाहिए उसके लिए भी आप वाट्सफ सक्वाचिव पर कॉन्तेक्ट कर सकते हूं चलिए मिलते हैं Shcards झाल झाल